वो जंगल बहुत सुंदर था और वहाँ के रहने वाले सब पशु पक्षी भी बहुत सुंदर थे। सभी बहुत प्यार और मोहब्बत से रहते थे। मीनू चिड़िया और कोमल चिड़िया भी उसी जंगल में रहती थीं। वो दोनों अच्छी सहेलियां थीं और एक दूसरे का ख्याल रखती। उसी जंगल में कोमल चिड़िया के घर के पास एक चील रहती थी। वो अपने घोंसले में ही रहती थी क्योंकि उसका एक पर किसी हादसे में टूट चुका था। उसी वजह से अब पक्षी भी उससे डरते नहीं थे। कोमल चिड़िया ने दो अंडे दिए थे। वो बहुत खुश थी। जब चील को उसके अंडों का पता चला तो उसका मुंह पानी से भर आया। उसे अभी भी उन चिड़ियाओं के बच्चों का स्वाद अच्छे से याद था जो उसने एक साल पहले खाए थे। वो चील प्लान बनाने लगी कि कैसे जब वो बच्चे अंडों से बाहर आएंगे तो वो उन्हें खाएगी। वो चील उड़ नहीं सकती थी, बस पेड़ से आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतरकर दाना वगैरह ढूंढकर खा लेती थी, या फिर कभी अगर कोई केंचुआ मिल जाता तो उसी से अपने मांस खाने की इच्छा पूरी करती। कोमल चिड़िया हर रोज दाना ढूंढने के लिए जाया करती। अब चील कोमल चिड़िया से बातें करने का मौका ढूंढने लगी। अरे कोमल चिड़िया, कहाँ जा रही हो? कभी मेरे पास भी आ जाया करो, सारा दिन बैठी बैठी बोर हो जाती हूँ। चील दीदी, मुझे जल्दी होती है। मैंने दाना ढूंढकर अपने घोंसले में जल्दी आना होता है क्योंकि घोंसले में मेरे अंडे हैं। मैं अपने अंडों को ज़्यादा देर के लिए अकेला नहीं छोड़ सकती। और कोमल चिड़िया ऐसा कहते हुए वहाँ से चली जाती है। मीनू चिड़िया को वो चील कभी भी अच्छी नहीं लगी थी। कोमल, अब तुम उस चील से सावधान रहा करो, तुम्हारे अंडे आगे हैं। मीनू, कभी-कभी तो मुझे उस चील पर बहुत दया आती है। बेचारी हर समय घोंसले में ही रहती है, उसका भी तो मन करता ही होगा उड़ने को। कोमल, तुम उस पर ज्यादा दया ना करो, ऊपर वाला जो भी करता है ठीक ही करता है। उस जालम ने भी ना जाने कितनी माओं की गोदें उजाड़ी हैं। अच्छा तुम बताओ, कितने दिन रह गए हैं अंडों से तुम्हारे बच्चों के बाहर आने में? मुझे लगता है बस तीन दिन रह गए हैं। अच्छा, जब बच्चे बाहर आ जाएं तो तुम उन्हें अकेला नहीं छोड़ना, मैं तुम्हें दाना घोंसले में ही दे जाया करूंगी। और मीनू चिड़िया वहां से चली जाती है। अगले दिन जब कोमल चिड़िया दाने की तलाश में जाने लगती है तो चील उसे आवाज देती है। क्या बात है चील दीदी? वो मैंने तुमसे कहना था, ये मेरे पास दाना पड़ा है, मैंने भला कितना खा लेना है, तुम ले जाओ, तुम्हारे अंडे हैं, कहाँ ढूंढती फिरोगी दाना, ये ले जाओ और जाकर अपने अंडों की रक्षा करो। कोमल चिड़िया वो दाना लेकर अपने घोंसले में वापस चली जाती है। ये चील तो मन की बहुत अच्छी है, मीनू वैसे ही इसके बारे में कहती रहती है। कोमल चिड़िया वो दाना खा लेती है और सो जाती है।
अब तो चील हर रोज ही कोमल के लिए दाना रख लेती और कोमल से मीठी मीठी बातें करती। कोमल का दिल भी चील के लिए और ज़्यादा नरम हो चुका था। चील मेरा कितना ख्याल रखती है और कभी किसी पक्षी से इतना नहीं हुआ कि मुझसे आकर पूछ ही ले कि मुझे कुछ चाहिए तो नहीं। और मीनू, वो भी बस बातें ही करती रहती है, कभी मेरे लिए कुछ लेकर नहीं आई। ये चील ही सब पक्षियों से ज़्यादा नरम दिल है। अब कोमल चिड़िया भी चील के पास चली जाती और उसके पास बैठी बातें करती रहती। चील दीदी, आपका कोई रिश्तेदार नहीं है? मेरा मतलब है मैंने कभी किसी को आपके पास आते नहीं देखा। कोमल, रिश्तेदार तो हैं, लेकिन हैं बहुत मतलबी। मेरे पास इसलिए नहीं आते कहीं मैं उनके साथ ना चली जाऊं। सब डरते हैं कि कहीं किसी को मुझे भोजन ना देना पड़ जाए। हालांकि मैं किसी के भोजन की भूखी नहीं हूँ, मुझे तो बस प्यार चाहिए। लेकिन अब मुझे भी उनकी कोई कमी महसूस नहीं होती जब से मेरी तुम्हारे साथ दोस्ती हुई है। कोमल, वैसे तुम्हारे अंडों से बच्चे कब बाहर आएंगे? तुम्हारे घर में तो रौनकें लग जाएंगी। बच्चों की बात करते हुए चील का मुंह पानी से भर जाता है। मुझे बहुत इंतजार है ये खुशखबरी सुनने का। आखिर मैं मौसी बनने जा रही हूँ। बहुत जल्द मैं आपको खुशखबरी सुनाऊंगी। चील मन ही मन में उन बच्चों का स्वाद महसूस कर रही थी। बड़ा मजा आएगा। किस चीज़ का मजा आएगा? हम्म, मेरा मतलब है जब मैं उन्हें खेलते देखूंगी, चूं चूं करते देखूंगी तो बहुत मजा आएगा। आप कितनी अच्छी हैं, मेरे बच्चों के लिए ऐसे खुश हो रही हैं जैसे आपके अपने बच्चे हों। तुम ये दाना ले जाओ और हाँ, अब अंडों का ज़्यादा ख्याल रखो। अच्छा चील दीदी, अब मैं चलती हूँ। और कोमल चिड़िया अपने घोंसले में चली जाती है। चलो अब मेरी ये परेशानी तो ख़त्म हुई कि जब मैं दाना ढूंढने जाया करूँगी तो मेरे बच्चों की रक्षा कौन करेगा। चील दीदी तो सारा दिन अपने घोंसले में रहती हैं, बच्चों को भी देख ही लिया करेंगी। मीनू का तो अपना परिवार है, वो कब तक मेरी मदद कर सकती है। कोमल चिड़िया ऐसे खुद से बातें कर रही थी कि मीनू चिड़िया आ जाती है। कोमल, क्या बात है, दो तीन दिनों से तुम मुझे मिलने नहीं आई। मीनू, तुम्हें तो पता है मेरे अंडे फूटने ही वाले हैं, इसलिए मैं बाहर बहुत कम जाती हूँ। तुम भी इतने दिनों बाद आई हो। बस क्या बताऊं, जुज्जू की तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, इसलिए मैं भी घर से निकल ही नहीं पाई। आज कुछ ठीक हुआ था, इसलिए मैंने सोचा तुमसे मिल आऊं। तुम्हें तो बहुत मुश्किल होती होगी दाना लाने में। नहीं, वो चील दीदी है ना, उसने मेरा बहुत साथ दिया है, दाना भी मुझे वही दे देती है।
कोमल, मैंने तुम्हें पहले भी कहा था, चील पर विश्वास करना ठीक नहीं है। मीनू, तुम बस वहम ही करती रहा करो, जैसा तुम सोच रही हो वैसा कुछ भी नहीं है। कोमल, एक तो तुमने घोंसला भी मेरे घोंसले से इतनी दूर बनाया है, मेरे पास होती तो मैं तुम्हें देख लिया करती। मीनू, तुम चिंता ना करो, मैं यहाँ बिल्कुल ठीक हूँ। और फिर मीनू चिड़िया शाम होने से पहले पहले अपने घर चली जाती है। अगली सुबह जब कोमल चिड़िया उठती है तो उसके अंडों से भी दो प्यारे प्यारे बच्चे निकल आते हैं। वो बहुत खुश थी। वो जल्दी से अपने दोस्त चील के पास जाती है उसे खुशखबरी सुनाने के लिए। नमस्ते चील दीदी, मैं आपको खुशखबरी सुनाने आई हूँ। क्या बच्चे निकल आए अंडों से? आपको कैसे पता चला? भला इससे ज्यादा खुशखबरी क्या होगी? बहुत प्यारे होंगे ना मेरे, मेरा मतलब है तुम्हारे बच्चे। हाँ, बहुत सुंदर हैं। अच्छा ये लो दाना ले जाओ, और हाँ, अब तुमने उन्हें बिल्कुल अकेला नहीं छोड़ना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद चील दीदी, आपने मेरा बहुत साथ दिया। तुम्हें धन्यवाद कहने की कोई जरूरत नहीं, हिसाब तो मैं चुकता कर ही लूंगी। चील मन ही मन में ऐसा सोचती है और कोमल चिड़िया दाना लेकर वहां से चली जाती है। ऐसे ही कुछ रोज गुजर जाते हैं और फिर एक दिन कोमल चिड़िया को पता चलता है कि साथ वाले जंगल में जो उसकी बहन रहती है वो बहुत बीमार है। कोमल चिड़िया बहुत परेशान थी। वो अपनी बहन की खैरियत मालूम करने के लिए जाना चाहती थी, लेकिन उसे समझ नहीं आ रहा था कि बच्चे किसके पास छोड़कर जाए। क्यों ना मैं अपने बच्चों को चील के पास छोड़ जाऊं, वैसे भी वो इनका इतना प्यार करती है, वो इनका ख्याल रख लेगी। कोमल चिड़िया चील के पास जाती है। चील दीदी, मैं एक जरूरी काम से आई हूँ आपके पास। हाँ हाँ कहो कोमल, क्या बात है? उसके बाद कोमल चिड़िया चील को सारी बात बताती है। चील की तो मन की मुराद पूरी हो गई थी। हाँ हाँ जाओ, और तुम ऐसा करो, मेरे बच्चों को अपने परों का सहारा देकर मेरे घोंसले में ही छोड़ जाओ, मैं उनका अच्छे से ख्याल रख लूंगी। और फिर कोमल चिड़िया अपने बच्चों को चील के पास छोड़कर दूसरे जंगल चली जाती है। दूसरी तरफ मीनू चिड़िया, कालू कौवा और तोता भी कोमल चिड़िया के बच्चे देखने आ रहे थे। वो जैसे ही पहुंचते हैं तो चील बच्चों को खाने ही लगी थी। वो तीनों जल्दी से चील के इतनी चोंचे मारते हैं कि वो चील वहीं मर जाती है और अपने अंजाम को पहुंच जाती है। मीनू चिड़िया कोमल चिड़िया के बच्चों को उठाकर उसके घोंसले में ले जाती है और वो तीनों कोमल चिड़िया का इंतजार करने लगते हैं। शाम को जब कोमल चिड़िया वापस आती है तो चील को मरा हुआ देख परेशान हो जाती है। वो जल्दी से अपने घोंसले में जाती है, जहां अपने बच्चों को देखकर उसकी जान में जान आती है। मीनू चिड़िया कोमल चिड़िया को सारी बात बताती है। कोमल बहुत दुखी थी कि उसने चील पर क्यों विश्वास किया। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आज आप ना होते तो मेरे बच्चे कभी मेरे पास ना होते।
चिड़िया के दो बच्चे थे।
एक बेटा और एक बेटी। बेटे का नाम कुकू और बेटी का नाम गुड़िया था। कुकू को मीठा खाना बहुत पसंद था। इतना पसंद था कि वो हर समय कोई ना कोई मीठी चीज ही खाता रहता।
कुकू बेटा, जाओ और जाकर बहन के लिए दूध लेकर आओ।
मम्मा, दो रुपए ज़्यादा दे दें।
क्यों, क्या फिर से टॉफी खाना है?
नहीं मम्मा, मैं अब टॉफ़ी नहीं खाऊंगा।
खाना भी ना, आपके दांतों में अभी से दर्द शुरू हो गया है। अगर ऐसे ही मीठी चीजें खाते रहे तो बूढ़ों की तरह आपके दांत निकल जाएंगे। मम्मा, भाई कैसा लगेगा जब भाई के मुंह में दांत नहीं होंगे? मैं तो खूब हंसूंगी भाई को देखकर।
कुकू थोड़े गुस्से और थोड़ी खुशी में वहां से चला जाता है। वो सीधा कालू की दूध वाली दुकान पर जाता है।
अंकल, मुझे जल्दी से दस रुपए का दूध दे दें।
फिर दूध लेकर वो टॉफी की दुकान से टॉफी लेकर खाता है।
यार कुकू, आपको जब भी देखो आप ये टॉफी ही खाते रहते हो। मेरी मम्मा कहती हैं कि ज़्यादा ऐसी चीज़ें खाने से दांत खराब हो जाते हैं। सब झूठ, मैं तो कब से खा रहा हूँ, मुझे तो कुछ नहीं हुआ, मेरे तो दांत वैसे के वैसे ही हैं।
कुकू बेटा, आज मैंने आपके लिए गरम-गरम कबाब बनाए हैं।
नहीं मम्मा, मैं तो बस मीठा ही खाऊंगा, मुझे नमकीन चीज़ें अच्छी नहीं लगती।
बेटा, मीठा भी खाते हैं और नमकीन भी, सब्जी भी और फल भी। ऊपर वाले ने हमारे लिए हर चीज में कुछ ना कुछ बेहतर रखा हुआ है।
परंतु मम्मा, मुझे तो जो मज़ा मीठा खाने में आता है कुछ और खाने में नहीं आता।
ऐसे कुकू अपनी मम्मा का कभी कहना ना मानता। वो हर समय मीठी चीजें और बाजारी टॉफियां ही खाता रहता। फिर एक दिन कुकू, उसकी छोटी बहन गुड़िया और उनकी मम्मा सोए हुए थे कि कुकू उठकर रोना शुरू कर देता है।
मम्मा, मम्मा, मेरे दांत में बहुत दर्द है।
कुकू, सो जाओ बेटे, थोड़ी देर में ठीक हो जाएगा।
कुकू लेट जाता है, परंतु उसके दांत में दर्द तो बहुत ज्यादा था। वो फिर से रोने लगता है।
मम्मा, मेरे पूरे मुंह में दर्द हो रहा है, मुझसे और दर्द बर्दाश्त नहीं हो पा रहा।
अच्छा, मुंह खोल कर दिखाओ, कहाँ दर्द है?
आ, यहाँ मम्मा, यहाँ दर्द है।
थोड़ा और मुंह खोलना कुकू बेटा, आपके दांत तो काले हो गए हैं। मैं आपको थोड़ा गर्म पानी देती हूँ, उससे दर्द कम हो जाएगा।
फिर कुकू की मम्मा कुकू को गर्म पानी देती है, जिससे कुकू का दर्द थोड़ा कम हो जाता है और वो सो जाता है। सुबह हो जाती है और कुकू की मम्मा कुकू से कहती है,
अब कैसा है कुकू बेटा, दांत का दर्द ठीक हुआ या नहीं अभी?
नहीं मम्मा, मुझे डॉक्टर के पास ले जाएं, मेरे दांत में फिर से दर्द शुरू हो गया है।
कितनी बार मम्मा ने आपको बाजारी टॉफियाँ खाने से रोका था, अब पता चला ना कुकू भैया। चलो कुकू बेटा, मैं आपको डॉक्टर के पास लेकर जाती हूँ।
मम्मा, डॉक्टर दांत तो नहीं निकालेगा ना?
ये तो अब जाकर ही पता चलेगा डॉक्टर क्या कहता है।
फिर कुकू की मम्मा कुकू को साथ लेकर बुलबुल डॉक्टर के पास जाती है। थोड़ा और मुंह खोलो रानो, आपके बेटे के तो पीछे वाले दोनों दांतों में कीड़ा लगा हुआ है। इतनी छोटी सी उम्र में इतने खराब दांत मैंने पहले कभी नहीं देखे।
बहुत दर्द थी रात को मेरे बेटे के दांतों में। बुलबुल बहन, कोई ऐसी दवा दें जिससे दर्द रुक जाए।
कुकू के दांत तो ज़्यादा खराब हैं, कीड़ा तो आधे से ज़्यादा दांत चट कर गया है। मुझे ये दोनों दांत निकालना होंगे। ये सुनकर तो कुकू फिर से रोने लग जाता है।
अब जो रो रहे हो, मैं ना कहती थी ना खाओ बाजारी टॉफियाँ, तब तो आप मेरी एक ना सुनते थे।
बहुत ज़्यादा मात्रा में टॉफ़ी खाने से कुकू के दांत खराब हो गए हैं।
आंटी, आंटी प्लीज मेरे दांत ना निकालें प्लीज, सब हंसेंगे मुझे देखकर, मैं कौन सा बूढ़ा हूँ।
पहले वादा करो कि फिर कभी बाजारी टॉफियाँ नहीं खाओगे, फिर मैं देखती हूँ।
वादा, पक्का वादा, मैं कानों को हाथ लगाता हूँ, मैं फिर कभी ऐसी फजूल चीजें नहीं खाऊंगा।
फिर बुलबुल कुकू को दर्द की दवा देती है, जिससे कुकू का दर्द रुक जाता है।
बुलबुल बहन, आप कुकू को बता दें कि फिर कभी अगर इसने ऐसी चीजें खाई तो बाकी के दांत भी खराब हो जाएंगे।
ऐसे कुकू को पता चलता है कि बड़ों की बात मान लेने में ही बेहतरी होती है। वो फिर कभी फजूल मीठी चीजें नहीं खाता और हमेशा अपनी मम्मा का कहना मानता है।